हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। बालों को नैचुरल तरीके से काला करना चाहते हैं तो इस तेल का रेगुलर इस्तेमाल कीजिए, आपको 100% बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। ग्रे हेयर्स को आप इजीली रिवर्स कर पाएंगे। इसके साथ साथ बालों का टूटना झड़ना बंद होकर बालों की ग्रोथ बहुत अच्छी होगी, रूखे सूखे बेजान बालों में नैचुरल चमक आएगी। तो और क्या चाहिए, इस तेल को बनाइए, लगाइए और इसका भरपूर फायदा लीजिए। कैसे इस तेल को बना पाएंगे वो जानने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, जो आप हमेशा भूल जाते हैं, और शेयर कीजिए इसे जितना भी हो सके। तो प्लांट का एलोवेरा लीजिए। Aloe vera is rich source of vitamin A, vitamin E, vitamin B twelve, folic acid, sodium, calcium, magnesium, potassium, zinc, copper. इतने गुणकारी तत्वों से भरपूर एलोवेरा बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल। लेकिन एलोवेरा को प्लांट से काटते वक्त इस बात का आप खास ध्यान रखेंगे, इसमें से जो येलो कलर का लिक्विड निकलता है उसे आप निकलने दीजिएगा। ये स्किन के लिए, हेल्थ के लिए, बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा नुकसानदेह है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। इसके निकलने के बाद आप एलोवेरा को पानी से साफ़ कर लीजिए और इसके कांटेदार किनारों को नाइफ की हेल्प से काट लीजिए। सिर्फ इसके कांटेदार किनारे ही आपने काटने हैं, बाकी का छिलका जेल आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए। और इसके बाद लीजिए आप छोटे साइज़ का प्याज, अनियन। प्याज में calcium, magnesium, potassium, zinc, iron, sulphur, vitamin C, vitamin B six भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। बालों को काले, लंबे, घने करने में प्याज बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। तो प्याज को पील ऑफ करने के बाद छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए। इसके बाद लीजिए आप जिंजर, अदरक। अदरक भी बालों को काले, लंबे, घने, मजबूत करने में बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। तो अदरक को भी आप पील ऑफ करने के बाद छोटे-छोटे टुकड़ों में आप काट लीजिए। तो एलोवेरा के टुकड़े लीजिए और प्याज के टुकड़े लीजिए और अदरक के टुकड़े लीजिए और एक मिक्सी जार लीजिए। तीनों चीज़ों को आप मिक्सी जार में ऐड करके इसे चलाकर आप पेस्ट तैयार कर लीजिए। पेस्ट ज़्यादा पतला करने की ज़रूरत नहीं है, बस दरदरा हो पेस्ट उतना आप इसे ग्राइंड कर लीजिए। अभी क्या करेंगे तो अभी लीजिए आप एक बर्तन, यहाँ पर मैंने लोहे का बर्तन लिया है, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं, स्टील का, एल्यूमिनियम का। और जो पेस्ट हमने तैयार किया था वो बर्तन में ऐड करने के बाद लीजिए आप कोकोनट ऑयल, किसी भी ब्रांड का शुद्ध नारियल का तेल लीजिए। जितना तेल आप बनाकर रखना चाहते हैं उतना तेल आप ले सकते हैं। यहाँ पर मैं 50 ग्राम की मात्रा में नारियल का तेल लिया है और गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है धीमी आंच पर। इस बात का आपने खास ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम लो फ्लेम पर होना चाहिए, बिल्कुल भी हाई या फिर मीडियम फ्लेम पर आप इस तेल को नहीं पकाएंगे, वरना तेल आपका बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा।
इस प्रोसेस को कम से कम 20 मिनट लगेंगे, क्योंकि एलोवेरा का जेल, प्याज का रस, अदरक का रस तेल में बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए, तेल में अच्छे से पक जाना चाहिए। इनके अंदर का रस अगर थोड़ा सा भी तेल में रह गया तो तेल आपका लंबे समय तक नहीं चलेगा, जल्द ही ख़राब हो जाएगा। तो इनके अंदर का रस आपने अच्छे से तेल में पकाना है। आप झाग देख सकते हैं, इनके अंदर की रस की वजह से ही ये झाग है। जब झाग आपको ख़त्म हुई दिखाई दे, आपको कलर इनका चेंज दिखाई दे, तब आप समझ लीजिए तेल आपका तैयार है। तो आप देख सकते हैं तेल हमारा बिल्कुल तैयार है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और अभी क्या करेंगे, एक कांच की शीशी लीजिए, कांच का एयर टाइट कंटेनर, और आप छलनी की हेल्प से इस तेल को शीशी में भर लीजिए। शीशी बिल्कुल क्लीन होनी चाहिए, पानी वगैरह शीशी में बिल्कुल नहीं होना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। तो लीजिए, बालों को नैचुरल ब्लैक करने के लिए मैजिकल तेल तैयार है। इसे हफ्ते में दो बार अपने बालों की जड़ों से लेकर के बालों की पूरी लेंथ तक मसाज कीजिए अच्छे से। रेगुलर भी आप इस तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे अदर ऑयल आप रेगुलर इस्तेमाल करते हैं वैसे ही आप इसे रेगुलर अपने बालों पर लगा सकते हैं। लेकिन हफ्ते में दो बार इस तेल से आप अपने बालों पर चंपी ज़रूर करेंगे, मसाज करेंगे। कुछ महीने लगातार इसका इस्तेमाल करते रहिए, आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेंगे। थैंक्स.